सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। जय श्री कृष्णा दोस्तों, welcome to SWAD SAFAR AUR ZINDAGI। ठंड का मौसम है, बाज़ार में बहुत मक्के का आटा आ रहा है। मक्के के आटे की रोटियाँ, पराठे तो बहुत खाए, लेकिन आज मैं आपके साथ मक्के के आटे की मठरी शेयर करूँगी। इसमें हम मेथी डाल के बनाएँगे। ये मेथी है जो अभी ताज़ी एकदम फ्रेश पत्तियाँ आ रही है, भाजी आ रही है, उसका यूज़ करके हम ये मठरियाँ बनाएँगे। बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है चाय के साथ, आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। पूरी ठंड आप इसको खाइए, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो सबसे पहले मैंने मेथी की भाजी ली थी, जो फ्रेश भाजी होती है, इसको डंडियाँ मैंने निकाल दी थी और उसके बाद इसको धो लिया था। अब मैं इसको बारीक काट लूँगी, इसको हम मठरी में यूज़ करेंगे। अब एक पतीला ले लिया है या एक बाउल ले लिया है, उसमें मैं मक्के का आटा डाल रही हूँ। मैं इस कप का मेजरमेंट ले रही हूँ, तो इस कप से मैंने दो कप भर के ये आटा ले लिया। अगर आप किसी कटोरी का मेजरमेंट ले रहे हैं तो उससे ले लें, और जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतनी बना उतना ले लें बनाने के लिए। तो ये मैंने आटा ले लिया है। अब कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे जीरा डालेंगे। एक चम्मच मैंने इसमें ज़ीरा डाल दिया। इसके साथ थोड़ी सी लाल मिर्च डाली, थोड़ी चटपटी सी इसको बनाएँगे, और ये काफ़ी तीखी वाली लाल मिर्च है। इसके साथ एक चम्मच अजवाइन ली है, इसको हाथों से इस तरीके से रब करके डालेंगे। इसके बाद स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, जितनी मठरी बना रहे हैं उस हिसाब से नमक डाल दें। लगभग आधा चम्मच जितना इसमें नमक चला गया। आधा चम्मच मैंने इसमें भुने जीरे का पाउडर डाला। अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो मत डालें, क्योंकि वैसे भी हमने खड़ा जीरा तो डाला ही है। अब जो देसी घी होता है वो मैंने इसमें डाल दिया डेढ़ चम्मच। छोटी सी चम्मच थी तो डेढ़ चम्मच डाला, बड़ी चम्मच होती तो आप एक चम्मच डाल सकते हैं। और आप चाहें तो इसके बदले इसमें तेल का भी मोयन दे सकते हैं। दो चम्मच इसमें तेल डाल दें अगर तेल डालना चाहते हैं तो। अब इसको हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। इसके बाद मैंने जो मेथी दिखाई थी, काट के रखी थी, वो इसमें डाल दी। अब मेथी की भाजी का कोई स्पेसिफिक मेजरमेंट नहीं है, मैंने अंदाजे से एक छोटी सी जूड़ी थी वो ले ली और उसको काट लिया और इसमें ले लिया। अगर ग्राम्स में नापूँ तो शायद 200 ग्राम होगी वो, लेकिन मेरे को कुछ उसका ऐसा अंदाज़ा नहीं है, बस मैंने एक जोड़ी ले ली थी। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए, अगर आप बहुत ज़्यादा मेथी पसंद करते हैं तो ज़्यादा कर लें और कम पसंद करते हैं तो थोड़ी सी डालें। और अगर फ्रेश मेथी से नहीं बनाना चाहते तो आप इसमें कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। लेकिन अभी ठंड का टाइम है, बहुत भाजियाँ आ रही है, तो क्यों ना फ्रेश से बनाया जाए और बहुत ही अच्छा अलग टाइप का टेस्ट आता है फ्रेश भाजी का। इसके बाद इसमें पानी डाला और इसका आटा गूँथना है। अब जो मक्का है ये बहुत पानी अब्जॉर्व करता है। शुरू में आपको लगेगा कि एकदम गीला हो गया और बाद में ये टाइट हो जाता है, तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालें और बहुत ज़्यादा भी मत डालें, नहीं तो ये एकदम गीला हो जाएगा और जो आपकी मठरियाँ है ना वो ख़राब हो जाएगी, उसमें क्रिस्पीनेस नहीं आएगी। तो इसको थोड़ा थोड़ा डाल के गूँथेंगे और एक बार में इसको बना के तैयार नहीं करेंगे आटे को। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको गूँथ के रख देंगे। पाँच छः मिनट बाद इसको फिर से थोड़ा सा सेट करेंगे। अगर आपको लगेगा कि इसमें पानी की और ज़रूरत है तो आप बाद में थोड़ा सा और डालें, लेकिन स्टार्टिंग में एक साथ मत डालें। तो ये आटा अच्छे तरीके से जुड़ गया है थोड़े से पानी में। तो इस तरीके से इसको करने के बाद इसको मैं पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। उसके बाद अगर मुझे लगेगा तो मैं थोड़ा सा पानी और ऐड करूँगी। तो अभी इसको रेस्ट दे देते हैं। तब तक कढ़ाई मैंने रख दी है गर्म होने के लिए। अब ये पाँच मिनट बाद आटा जो है अच्छे से सेट हो गया। अब इसको क्या करना है, बहुत अच्छे तरीके से मसलना है। मुझे और पानी की ज़रूरत नहीं लगी, लेकिन अगर आपको लग रही हो तो आप थोड़ा सा पानी इसमें छींटा मार सकते हैं। तो अब इसको अच्छी तरीके से मसलेंगे। मक्के के आटे को बहुत अच्छे से मसलना पड़ता है, तभी उसमें थोड़ी सी ग्रिप आती है, क्योंकि ये ग्लूटेन फ्री होता है तो ये बिल्कुल भी इसमें स्ट्रेच नहीं होता है जैसे गेहूँ का आटा होता है। तो इसको अच्छी तरीके से मसलने से ये जुड़ेगा, नहीं तो एकदम अलग-अलग हो जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से मैंने मसल लिया, लगभग पाँच मिनट मैंने इसको मसला, अभी एकदम रेडी है। अब इस तरीके से थोड़ा सा आटा लेंगे और इसके छोटे-छोटे इस तरीके से गोले बना लेंगे। अब जितनी बड़ी आप बनाना चाहते हैं, मोटी पतली, उस हिसाब से ले लें। मैं थोड़ी सी मोटी मोटी बनाऊंगी, बड़ी बड़ी, क्योंकि मटरियाँ जो होती हैं ना वो थोड़ी सी बड़ी बड़ी अच्छी लगती है। लेकिन आपकी चॉइस है, आप छोटे छोटे बनाना चाहते हैं तो वैसे बना लें। तो मैं इसकी सारी गोलियाँ बना लेती हूँ। इसके बाद हम इसको चपटा करेंगे। अब इसको हाथ में ही मैं इसको गोल कर दूँगी और इसके बाद इसको दोनों हथेलियों से दबा देंगे। बस इतना ही करना है। ये देखिए इतनी ही मोटी रखनी है, साइड से थोड़ी सी फट रही है, ऐसा ही फटना चाहिए, इसी से अच्छा टेस्ट आता है और क्रिस्पीनेस आती है। तो इसी तरीके से मैं अपनी सारी जो मठरियाँ हैं वो बना लूँगी। अगर बहुत बड़ी लग रही है तो छोटा कर दें, और अगर पतली करना चाहते हैं तो थोड़ा सा और ज़्यादा इसको दबा दें तो और पतली हो जाएगी। जैसी आप टेस्ट और मतलब जैसा आप इसको शेप देना चाहते हैं वैसा दे दें। और अगर हाथ में चिपक रही हो तो थोड़ा सा तेल लगा लें और उसके बाद इसको फिर से गोला बनाएं। पटे बेलन का यूज़ मत करें क्योंकि मक्के का आटा है तो बेलने में वैसे भी प्रॉब्लम होती है। अगर आप चाहें तो एक पन्नी लगा सकते हैं और पन्नी में इसको दबा दें अगर बहुत ज़्यादा बड़ी करनी है तो। लेकिन जो मटरियाँ होती हैं ये इतना ही साइज़ होता है, इससे ज़्यादा बड़ी नहीं होती है। तो अगर थोड़ी सी टूट रही क्योंकि भाजी है तो शायद थोड़ी सी टूटे, तो उसको दोबारा कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से शेप देते जाएं और थोड़ी सी अगर मोटी लग रही है तो अपनी उंगलियों से इसको दबाते जाएं। और इसमें बीच में छेद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये ऐसे ही रहेगी।
और ये इसी तरीके से बनती है, कोई ज़्यादा फूलेगी नहीं है, भाजी है तो नहीं फूल पाएगी। तो ये देखिए, ये अच्छी तरीके से मेरी मठरी बन गई है। इतनी मठरियाँ मैं फ्राई करने के लिए डाल देती हूँ, जब तक ये फ्राई होगी तब तक बाकी की भी बना लूँगी। तो एक बार में जितनी आपके तेल में आए उतनी डालें। और पहले मैंने तेज़ गरम कर लिया, तेल को एकदम तेज़ गरम किया, उसके बाद जो गैस की फ्लेम थी उसको एकदम लो कर लिया, ताकि ये अच्छी तरीके से अंदर तक पक जाए। अगर तेज़ आंच में फटाफट सेकेंगे तो ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएगी, कलर ले लेगी, लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट रह जाएगी, कच्ची रह जाएगी। तो इसको धीमी आंच में सिकने दें और जब ये थोड़ी देर सिक जाए, ये देखिए फूल फूल के ऊपर आ गई और इसका कलर चेंज हो गया, तब इसको पलट देंगे। और इसके बाद जो गैस की फ्लेम है उसको हाई टू मीडियम कर देंगे, मतलब मीडियम के बीच में ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं और बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं, मीडियम फ्लेम में इसको सेकेंगे और इसमें अच्छा वाला कलर देंगे। लगभग एक बैच को सेकने में दो से तीन मिनट का टाइम लगता है। तो ये देखिए अभी अच्छी तरीके से सिक गई है, एकदम क्रिस्पी हो गई है और बहुत अच्छा इसमें से साउंड भी आ रहा है। तो अब ऐसे इस तरीके से झा झारे को साइड में करेंगे तो एक्स्ट्रा तेल भी निकल आएगा और ये मठरियाँ सिक गई। एक मठरी खा लो, थोड़ी सी भूख लगी है तो बस पेट भर जाता है। शाम के टाइम चाय के साथ आप इसको सर्व करें, बच्चों के लिए बना के रख लें, आते जाते खा लेंगे और हेल्दी भी होती है, tasty भी होती है। मैदे की मठरी से कई गुना ज़्यादा हेल्दी होती है और ये बिल्कुल भी तेल नहीं पीती। जितना तेल रहेगा कढ़ाई में एंड में उतना का उतना ही रहेगा, ये बिल्कुल तेल नहीं पीती है। अगर आपको फिर भी लग रहा है तो आप इसको टिश्यू पेपर में निकाल सकते हैं, पर उसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो एक बार की हो गई, उसी तेल में दूसरी बार की डाल दी और इसी तरीके से फटाफट से सारी सेक लूँगी और ये एकदम रेडी हो गई। तो ये देखिए दूसरी बार की भी एकदम बढ़िया सिक गई और एकदम ऐसा लगेगा जैसे ऑयल फ्री आपने मठरी खाई है। शाम को चाय के साथ ये बहुत अच्छी लगती है, चाय के साथ डिप करके खाइए और ठंड के टाइम तो और ज़्यादा मज़ा आती है। मक्के का जितना यूज़ करेंगे उतना अच्छा है। तो बस मेरी सारी मठरियाँ बन के एकदम रेडी है। देखिए कितनी ज़्यादा tasty दिख रही है। और इसको आप एयर टाइट डब्बे में भर के रखिए, एक डेढ़ महीने तक ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और इतनी की इतनी क्रिस्पी बनी रहेगी। जैसे जैसे ये ठंडी होगी ये थोड़ी और क्रिस्पी होती चली जाएगी। अभी ये एकदम गरम गरम है, अभी मैंने इसको बनाया था और तुरंत ही दिखा दिया। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ, थोड़ी देर में ये और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएगी। और बस इसको आप ज़रूर ट्राई करें, इस ठंड में हेल्दी है, tasty है, फटाफट बनने वाली रेसिपी है। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.